जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों मेरे हाथ में Realme 5 डिवाइस और Realme 5 में एक लेटेस्ट अपडेट आया था C.55, वो मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है। सारे फीचर्स हम यहाँ पे जानेंगे, एक फुल व्यू रिव्यू ये वीडियो है, साथ ही साथ तो बेंचमार्क स्कोर भी और बहुत सारे ऐसे Hidden Features जो कि शायद आपने नहीं देखे होंगे और जो चेंज लॉग में भी अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी टैप कर लीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो का जो लाइक टारगेट है यहाँ पे मैंने 400 रखा है, मुझे पता है आप इजीली अचीव करवा दोगे। तो यहाँ आप देख सकते हो जो C.55 version है यहाँ पे मैंने मैनुअली इंस्टॉल किया है और कुछ ये वाले फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे अगस्त का सिक्योरिटी पैच अपडेट 2020 का मिलता है। और एक और चीज़ बता दूं, बहुत से यूट्यूबर्स ये वीडियो बना रहे हैं कि भाई सितंबर का अपडेट नहीं आएगा, फलाना अपडेट नहीं आएगा, बट यहाँ पे दोस्तों आपको पता है ये अपडेट जो है अगस्त का है और अगस्त में ही बैच वाइज यहाँ पे रिलीज़ हो जाता है। बट यहाँ पे आपकी डिवाइस अगर बैच वाइज नंबर में नहीं आती है तो वन वीक लगता है। तो सितंबर के फर्स्ट वीक में ये अपडेट मिला है, तो अगस्त का सिक्योरिटी पैच यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और सितंबर का अपडेट जो है अक्टूबर के फर्स्ट वीक में मे बी या फिर सितंबर लास्ट में देखने को मिल सकता है। यहाँ पे चेंज लॉग में आप देख सकते हो रियलमी लैब में जो मैंने दो फीचर्स पहले बहुत पहले बताए थे, Smooth Scrolling वाला और नाइट टाइम स्टैंड बाय वाला, ये फीचर्स दोनों ही इंपॉर्टेंट फीचर्स यहाँ पे आ चुके हैं। साथ ही साथ और भी यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स इंक्लूड किए गए हैं। एम ए नंबर आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट अभी कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख लेते हैं हम जाके कि रियलमी लैब में अगर आप नीचे की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, smooth scrolling, night time stand by option वाला। तो Smooth Scrolling और नाइट टाइम दोनों ही ऑप्शन को आप हमेशा ऑन ही रखिएगा क्योंकि दोनों ही काम की चीज़ें हैं। तो Smooth Scrolling के बारे में पहले बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको मैं बता दूं एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एकदम से यहाँ पे 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट एकदम से नहीं आने वाला है, स्क्रॉलिंग स्मूथ होने वाली है, सॉफ्टवेयर बेस्ड फीचर है और हो सकता है इसको ऑन करने के बाद आपको ऐसा लगे कि भैया ये फीचर्स काम नहीं कर रहा है, बट डे बाय डे जब आप यूज़ करोगे तभी आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस होगा कि जो स्क्रॉलिंग है स्मूथ हो रही है, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर बेस्ड फीचर है। अगर हार्डवेयर बेस्ड फीचर रहता तो आपको तुरंत यहाँ पे फील हो जाता, बट यहाँ पे अभी देख सकते हो मैंने इसे ऑन किया है और जो स्क्रॉलिंग है यहाँ पे कुछ इम्प्रूव हुई है और डे बाय डे जब आप इसे यूज़ करोगे तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, समझ में आ जाएगा कि पहले से जो है स्क्रॉलिंग स्मूथ हुई है। तो ये वाला जो फीचर है काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर था जो कि अभी रियलमी की बहुत सारी डिवाइसेस में मिल रहा है, जिसमें रियलमी UI का अपडेट आपको देखने को मिलता है। सेकंड फीचर के बारे में बात करें night time stand by. Stand by में अगर आपका मोबाइल नाइट में रहे या डे में रहे तो ये जो फीचर है स्टैंड बाय में जो बैटरी ड्रेनिंग होती है उसको बहुत ज़्यादा ये कम कर देता है। तो ये जो फीचर है आप हमेशा ऑन ही रखिएगा, हमेशा काम आएगा। यहाँ पे अगर आप बैटरी सेक्शन वाले सेक्शन में चले जाते हैं नोटिफिकेशन स्टेटस बार में, तो यहाँ पे बोला गया है कि बैटरी के जो आइकॉन है उसे यहाँ पे कुछ ऑप्टिमाइज़ किया गया है, बट मुझे यहाँ पे सेम वैसे ही लगा है। तो यहाँ पे आप देख सकते देख सकते हो कुछ छोटे मोटे यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, बट ये जो टाइम वाला ऑप्शन है ये मुझे Realme 5 ही डिवाइस में मिला है, जो कि बहुत पहले मुझे रिसीव हो गया था। और यहाँ पे आपको सेकेंड में जो है टाइमिंग शो करता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और बहुत पहले डिमांड भी की गई थी। तो ये जो है सेकेंड टाइमिंग वाला ऑप्शन जो है Realme 5 डिवाइस में मुझे देखने को मिलता है। Realme की अदर डिवाइसेस में अगर आपके पास ये फीचर होगा मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और यहाँ पे अगर आप I M I number निकालते हो star hash zero six hash dial करके, तो यहाँ पे अगर लॉन्ग टैप आप करते हो तो आप देख सकते हो कॉपी का नीचे ऑप्शन आ गया, कॉपीड यहाँ पे हो चुका है। जहाँ पे भी आपको इसे पेस्ट करना है, सेव करके रखना है तो आप इसे कर, और I M I number दोस्तों हमेशा अपने पास सेव करके ही रखिएगा। इसके अलावा सिस्टम में आप देखोगे तो आप ड्रावर मोड में आप डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हो ऐप्स को, ये पहले भी कर सकते थे। और स्प्लिट स्क्रीन का जो ऑप्शन है थर्ड पार्टी में सपोर्ट नहीं करता था, अब वह करने लगेगा। इसके अलावा नोटिफिकेशन पैनल में दोस्तों आपको कुछ शॉर्टकट देखने को मिलेंगे, जैसे OTG, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो फोकस मोड है उसे यहाँ पे ला दिया गया है शॉर्टकट में। बट ये ऑप्शन मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे पहले से ही थे, पता नहीं Realme बार बार ऐसा क्यों कर रहा है, चेंज लॉग में बार बार ऐड कर रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फोकस मोड ऊपर की तरफ है, नीचे था एडिट में, तो इसे आप ऊपर की तरफ ड्रैग करके ला सकते हो। तो फोकस मोड, नोटिफिकेशन स्टॉप वाले ऑप्शन और OTG cable वाला जो ऑप्शन है वो अभी यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे स्टेटस बार को कुछ ऑप्टिमाइज़ किया गया है, सेकंड डिस्प्ले को यहाँ पे ऐड किया गया है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है स्टेटस बार में कुछ ऑप्टिमाइजेशन चेंजेस किए गए हैं, जो कि मुझे उतना ज़्यादा यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है। आपकर आपको ये बात समझ में आ जाती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों सिस्टम में कोई अपडेट आता है तो जो प्रॉम्प्ट आएगा, डिस्प्ले आएगा, पॉपअप विंडो का, वो कुछ यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ किया गया है। साथ ही साथ कैमरा सेक्शन में कुछ इशू था, नाइट सेक्शन नाइट टाइम में यहाँ पे कुछ डिमिंग वाला इशू था, तो उसे यहाँ पे फिक्स किया गया है। कैमरे में वैसे कोई उतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं किया गया, उतना ज़्यादा यहाँ पे कोई अपडेट ऐसा नहीं आया है। थोड़े बहुत इशू जो आते हैं उसे यहाँ पे Realme सॉल्व कर देता है। अब यहाँ पे अगर कैमरे के ओपन करके देख लेते हैं तो यहाँ पे वही व्यूइंग एंगल देखने को मिलता है जो कि पहले हमें देखने को मिलता था। यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा ऑप्शन यहाँ पे हाइपर टेक्स्ट वगैरह Realme की तरफ से ऐड नहीं किया गया है। इसके अलावा दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट जो फीचर था मल्टी यूज़र वाला, वो भी अभी यहाँ पे ऐड नहीं किया गया है। मैंने बहुत सर्च किया बट मल्टी यूज़र वाला फीचर मुझे नहीं मिला। कुछ हिडन फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। वाईफाई में अगर आप टैप करोगे तो अब की बार आपको वाईफाई स्कैनिंग वाला फीचर देखने को मिल गया है, जो कि मैंने बोला था नेक्स्ट अपडेट में आपको आ जाएगा। तो वाईफाई स्कैनिंग जैसे ही यहाँ पे आप करते हो तो यहाँ पे आप वाईफाई शेयरिंग वगैरह इससे क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हो। तो ये वाला ऑप्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था जो कि अभी Realme 5 सीरीज़ में भी प्रोवाइड कर दिया गया है।
अगले हिडन फीचर्स के बारे में बात करें तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो कि माइक वगैरह यूज़ करते हैं रिकॉर्डिंग वगैरह करने के लिए। तो यहाँ पे आप देखोगे ऑडियो सेक्शन में, तो यहाँ पे साउंड और ऑडियो सेक्शन में आपको डिफ़ॉल्ट ऑडियो रिकॉर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जो एड ऑन साउंड वाला ऑप्शन है सेकंड वाला, उसे आपको सिलेक्ट करना है जब भी आप माइक यूज़ करते हो, क्योंकि पहले ये ऑप्शन ऐसा था कि माइक अगर आप यूज़ कर रहे हो तो माइक जो है बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे नहीं लेता था, भले ही शो करता था बट जो साउंड क्वालिटी है वो नहीं आती थी। बट इसे आप अगर यूज़ करोगे एड ऑन को तो यहाँ पे जो साउंड क्लैरिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। डाउनलोड का ऑप्शन अब आपको ऐप में देखने को मिलता है। पहले ये सिस्टम ऐप के अंदर था और यहाँ पे डाउनलोडिंग जब होती थी तभी आप इसे देख पाते थे। तो यहाँ पे अभी सिस्टम ऐप के अंदर जितनी भी डाउनलोडिंग है आप इसे वन टैप पे देख सकते हो और यहाँ से अपने डाउनलोडिंग कंटेंट जो है ले सकते हो। गेम स्पेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे 4.0.2 वाला इंस्टॉल पहले ही था मेरा गेम स्पेस, जो कि कलर ओ एस 8 का है, बहुत ज़्यादा इंप्रूव गेम स्पेस है। लेकिन यहाँ पे जो सिस्टम से बाय डिफ़ॉल्ट अपडेट आया है वो मुझे यहाँ पे पता नहीं चला, क्योंकि मेरे पास पहले से ही यहाँ पे अपडेटेड वर्जन था। अगर आपको ये वाला वर्जन चाहिए जो कि colour O S eight Realme U I two point zero वाला है अपकमिंग, तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी। अब चलिए एंटुटू बेंचमार्क स्कोर भी देख लेते हैं। जो लास्ट एंटुटू बेंचमार्क स्कोर था सी डॉट फिफ्टी थ्री का आप देख सकते हो वन लाख सेवेंटी के पास था। अब चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि सी डॉट फिफ्टी फाइव में डिक्रीज़ होता है या इंक्रीज़। तो यहाँ पे दोस्तों आप एंटुटू बेंचमार्क स्कोर भी देख सकते हो। एंटुटू बेंचमार्क स्कोर जो आया है वो वन लाख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड के पास में आया है। पहले वन लाख सेवेंटी थाउजेंड था, मीन्स यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड का जो है डिक्रीज़ आपको देखने को मिलता है। तो ये था दोस्तों एक अपडेट जो कि सी डॉट फिफ्टी फाइव का Realme 5, 5S और 5i सभी में यहाँ पे सेम ही आए हैं और बहुत जल्दी बैटरी ड्रेनिंग टेस्ट भी मैं आपके लिए लेके आऊँगा। रियलमी के रिगार्डिंग और भी कोई क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछेगा या फिर टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ से मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम।
Yeah.